नमस्कार दोस्तों, Food Rewind में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं shepherds pie. बहुत ही डिलीशियस एक रेसिपी है। आप इसे लंच, डिनर या किसी भी छोटे बड़े फंक्शन में आप इसे बना के सर्व कर सकते हैं। सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। तो आइए हम देख लेते हैं shepherds pie बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी। सबसे पहले हमने यहाँ पे साढ़े सात सौ ग्राम चिकन कीमा ले लिया है। पचास ग्राम हमने चेडर चीज ले लिया है। एक बड़े साइज के प्याज चॉप कर लिया है फाइन। दो गाजर को हमने चॉप करके रखा हुआ है। और लेंगे हम आधा कप मटर के दाने, चार चम्मच tomato ketchup, चार चम्मच हमने लिया है maida। नमक लेंगे हम यहाँ पे एक चम्मच। नमक की क्वांटिटी आप यहाँ पे अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। चार चम्मच butter, पंद्रह पीस लहसुन के कली को हमने चॉप करके रखा हुआ है, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स और लेंगे हम डेढ़ चम्मच kali mirch powder, आधा कप दूध है और हमने यहाँ पे आधा किलो आलू को बॉईल करके रखा हुआ है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें कीमा के स्टफिंग की तैयारी करनी है। तो चलिए, सबसे पहले हम एक पैन में डालेंगे चार से पांच चम्मच तेल। फ्रेंड्स, तेल गर्म हो जाने के बाद डाल देंगे चॉप किया हुआ लहसुन। गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और कुछ सेकेंड हम लहसुन को भून लेंगे। डाल देंगे यहाँ पे कटे हुए प्याज। दो मिनट हमें प्याज को फ्राई कर लेना है। बहुत ही इजी एक रेसिपी है फ्रेंड्स, इसे एक बार आप जरूर ट्राई करें। बच्चों के साथ आप बड़ों सभी को पसंद आएंगे। दो तीन मिनट हमें प्याज को हल्का सौते कर लेना है। दो मिनट हो गए हमें प्याज को फ्राई करते हुए। अब हम यहाँ पे डाल देंगे कटे हुए गाजर। गाजर को हम प्याज के साथ एक मिनट फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको कोई रेसिपी चाहिए जो लगता है आपको मैं बना सकती हूँ, तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगी आपके वही रेसिपी अपलोड करने की।
एक मिनट बाद डाल देंगे यहाँ पे मटर के दाने। अच्छे से मिक्स करते हुए सिर्फ एक ही मिनट हमें फ्राई करना है। एक मिनट हो गए। अब हम यहाँ पे चिकन कीमा डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे हम। चिकन डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम यहाँ पे नमक ऐड करेंगे, एक चम्मच नमक। चिली फ्लेक्स ऐड कर देंगे। आप चिली फ्लेक्स की जगह रेड चिली पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। और एक चम्मच हम ऐड करेंगे kali mirch powder. थोड़ा सा हम बचा देंगे क्योंकि आलू की जो स्टफिंग बनानी है उसमें यूज करेंगे। साथ ही हम यहाँ पे maida ऐड कर देंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से चिकन में मिक्स करते हुए दो तीन मिनट हमें चला लेना है। इससे चिकन में maida जो ऐड किया है इससे चिकन की ग्रेवी थोड़ा सा ठीक बनेगा। खोल के हम अच्छे से मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट चलाएंगे। अच्छे से मिक्स कर लिया है हमने। अब हम यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच सोया सॉस, tomato ketchup भी ऐड कर देंगे। एक बार हम फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ अपने दोस्तों में भी मेरी रेसिपी को शेयर कीजिएगा।
अब हम यहाँ पे पानी ऐड करेंगे। कीमा डालने के बाद हमने यहाँ से तीन से चार मिनट सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए अच्छे से चला लिया है। गैस का फ्लेम अभी लो कर देते हैं और यहाँ पे हम एक कप पानी ऐड करेंगे, दो सौ एम एल। एक बार अच्छे से पानी डालने के बाद मिक्स करेंगे और चिकन को हमें चार से पाँच मिनट ढक के पकाना है मीडियम फ्लेम में। और जब तक हमारा चिकन पकेगा तब तक हम आलू की जो लेयर है उसे तैयार कर लेंगे। देखिए, maida डालने की वजह से हमारा ग्रेवी अभी से कितना ठीक नजर आ रहा है। अच्छे से मिक्स कर लिए। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देते हैं और कवर कर देंगे। तीन से चार मिनट हम कवर करके पकाएंगे और गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। बीच में एक बार आके हम चेक भी कर लेंगे। और फ्रेंड्स, जब तक हमारा कीमा बनके तैयार होता है तब तक हम आलू की स्टफिंग की तैयारी कर लेंगे। अब हम आलू को अच्छे से मैश करेंगे, चाहे आप मैशर की मदद से या हाथ से भी इसे मैश कर सकते हैं। अच्छे से करेंगे। ऐड कर देंगे butter. अब हम यहाँ पे नमक ऐड करेंगे, थोड़ा सा kali mirch powder और चेडर चीज। आप चेडर चीज की जगह मोज़रेला चीज का भी यूज कर सकते हैं। सभी चीजों को अच्छे से मिक्स करते हुए हमें आलू को मैश करना है। अब हम हाथों से इसे अच्छे से मिला लेंगे। दूध ऐड कर देते हैं। आधा कप दूध लिया था हमने और उससे भी आधा हम अभी ऐड करेंगे।
बाकी दूध भी ऐड कर देंगे। और फ्रेंड्स, चार मिनट हो गए तो हमने कीमा वाला गैस का फ्लेम भी बंद कर दिया है। देखिए, अच्छे से हमें इसे मिलाना है। अच्छे से मिक्स कर लिया है और आलू वाला लेयर भी हमारा रेडी है। और चिकन को भी हम निकाल लेते हैं। हमने कीमा वाला स्टफिंग भी निकाल लिया है और आलू की हमारा स्टफिंग भी रेडी है। अब हम लेयर बनाते हैं। आपके पास जो भी बर्तन हो उसमें आप इस तरीके से पहले कीमा वाला स्टफिंग रखिएगा। अच्छे से हम डालेंगे, दो ही लेयर हमें बनाना है, तो नीचे वाला हम अच्छे से कीमा से भर देंगे और इस तरीके से हम थोड़ा सा प्लेन कर देंगे, थोड़ा साइड में। मेरे जितना कीमा है साढ़े सात सौ, उससे हमारा दो shepherds pie बन के रेडी होगा, एक बड़ा और एक छोटा। तो आप उस हिसाब से कीमा की क्वांटिटी एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए, कीमा वाला लेयर हमारा रेडी है। अब हम आलू के लेयर डालेंगे। तो इस तरीके से हम पहले रखते जाएंगे। देखिए, अब हम स्पैचुला से या आप स्पून की मदद से भी इसे एक लेवल में कर सकते हैं। देखिए, इस तरीके से हम भर देंगे साइड से।
देखिए अच्छे से हमने एक सा कर लिया है। आलू की स्टफिंग भी हमारा थोड़ा सा बच गया है। अब हम एक फोक की मदद से थोड़ा सा ऊपर से डिजाइन कर देंगे। आप चाहे तो कोई भी अपने हिसाब से डिजाइन कर सकते हैं। इस तरीके से हम फोक को लेंगे। देखिए इसे एक बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए हल्के हाथों से करना है। देखिए हो गया। देखिए थोड़ा सा हमने चेडर चीज ले लिया है। इसके ऊपर से हम इस तरीके से डाल देंगे। देखिए ऊपर से हम डालेंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो इससे स्किप भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ट्रे को हमने माइक्रोवेव में डाल दिया है। अब हमें एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस में पच्चीस मिनट के लिए बेक करना है। पच्चीस मिनट के लिए सेट कर देंगे। फ्रेंड्स, पच्चीस मिनट बाद हमने माइक्रोवेव से निकाल लिया है। अब हम आपको सर्व करके बताते हैं। देखिए इस तरीके से हम कट लगाएंगे। एक हम स्पैचुला या कोई भी स्पून की मदद से इसे उठाएंगे। देखिए देखिए तो फ्रेंड्स, आज का रेसिपी एक बार आप ज़रूर ट्राई करें और अच्छा लगे तो प्लीज़ अपने दोस्तों में भी मेरे रेसिपी को शेयर कीजिएगा।
तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आए होंगे। अगर आपको आज का वीडियो मेरा पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मेरे नीचे दिए गए मेरे चैनल के लोगों में आप क्लिक कर सकते हैं और लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए आप बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन आ जाए। और मेरे चैनल के दूसरा वीडियो देखने के लिए आप अपने राइट में क्लिक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, नए वीडियो के साथ फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।